जय श्री गणेश दोस्तों, क्या हाल समाचार है? तो यहाँ देखिए फटाफट आलू बॉयल है, तेज़ पत्ता यहाँ देख रहे हैं आप लोग, ये सरसों तेल और यहाँ इसमें मेथी का फ़ोरन पड़ गया इसमें तेज़ पत्ता और उधर मैंने ना रफली काटा है एकदम ये शिमला मिर्च और टमाटर मतलब कोई मतलब परेशानी नहीं, एकदम मोटा मोटा सा एकदम चॉप कर लिया है। और पता है बहुत आराम से बनाना है, बहुत बिगिनर्स भी बहुत आराम से बना सकते हैं टेस्टी टेस्टी सब्जी। और चलिए यहाँ देख लेते हैं, ये देखिए नमक, धनिया पाउडर और होममेड धनिया पाउडर भी है, साथ में यहाँ पर कश्मीरी मिर्च पाउडर, हल्दी है, नमक है और अमचूर पाउडर है। तो ये सारे जो जनरल मसाले हैं, जनरल चीज़ें हैं, वही इसमें पड़ेंगी। साथ ही में विंटर स्पेशल सब्जी है तो इसमें आंवला ये पका हुआ है, इस सब्जी में इसका यूज़ करेंगे जो कि काफ़ी इसमें बढ़िया टेस्ट देगा। साथ में एक हरी मिर्च जो पक के एकदम लाल हो गई है, इसको भी यूज़ कर लेंगे। और पता है इन आंवला के पड़ने से सब्जी का बहुत अच्छा सा सौंधा सौंधा टेस्ट और ये हरी मिर्च का भी आता है, तो ज़रूर से ट्राई करें। और ये विंटर स्पेशल है तो मैं करती हूँ ढेर सारे आंवले को पका के रख लेती हूँ, कुछ चटनी में यूज़ करती हूँ और कुछ सब्जी में यूज़ करती हूँ। अब देर किस बात की, बस आलू को इसमें मिलाना है, ना अदरक न लहसुन न प्याज, बस इन्हीं चीज़ों के साथ ये सब्जी इतनी यमी बनेगी कि फिर आप कभी भी अगर लहसुन प्याज और अदरक नहीं हो तो कोई टेंशन नहीं करना, एक बार ज़रूर से ट्राई करें। और इस प्रकार बस कुछ मिनटों में ये सब्ज़ी ज़बरदस्त <laughs> लाजवाब सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो इसमें कोई मेहनत नहीं है, जो रियलिटी है वही बोल रही हूँ, इसमें उतना मेहनत नहीं है और बहुत कम मेहनत पे ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। पूरी के साथ खाइए, सादी रोटी के साथ खाइए, पराठा के साथ खाइए, सबके साथ अच्छी लगती है। और थोड़ा सा पानी देंगे जितना पानी रखना हो। और चलिए बस अब इंतज़ार करते हैं कि कब इसे परोसना है। कुछ मिनटों में ये खोल के एकदम थोड़ा सा उबाला जाएगा और सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर एक टमाटर और देंगे ऊपर से, इसे भी हमने रफली चॉप कर लिया है, तो चलिए इसे भी डाल लेते हैं। और इसको बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है क्योंकि ये सब्ज़ी हमें बनानी है खट्टी खट्टी। और इसमें ये आंवला का और थोड़ा अमचूर का टेस्ट और ये एक टमाटर, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। साथ में सब्ज़ी में बहुत अच्छी सी खुशबू लाने के लिए थोड़े से कसूरी मेथी का यूज़ कर लेंगे। इसके पड़ते ही तो सब्जी के हो गए वाह वाह और टेस्ट के भी हो गए वाह वाह। तो चलिए चलते हैं खाने के लिए, बस मज़ा आ जाएगा। चलिए आप लोग भी और बस लाइक करना बिल्कुल <laughs> नहीं भूलें। बहुत ही सही में बहुत ही यम्मी यम्मी सब्ज़ी बनी हुई थी ये और मतलब बहुत बहुत अच्छी, बहुत टेस्ट में अच्छा। तो चलिए अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा अगर अच्छा लगा हो, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, कमेंट्स करना भी मुझे बिल्कुल नहीं भूलिएगा।
और यहाँ देखिए कलर मैं दिखा रही हूँ। तो चलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का जो ये वीडियो है बहुत आप लोगों को पसंद आया होगा, रेसिपी पसंद आई होगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और ये नज़दीक से दिखा रही हूँ, ये देखिए एकदम टमाटर का कलर कितना अच्छा लग रहा है ना। तो बस इसे बहुत ज़्यादा बिल्कुल नहीं गलाएं और चलिए खाते हैं पूरी के साथ। तो इस सब्ज़ी को आज किसी ने नहीं कहा कि ये बिना लहसुन के और प्याज के अदरक के सब्ज़ी ये बनी थी। प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरा रिक्वेस्ट है, और बेल बटन को प्रेस कर ले और ऑल पे रखे ताकि सारे न्यू नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और इधर देखिए एकदम गम गमा गम <laughs> सब्जी बनके तैयार हो गई, एकदम भाप निकल रहा है और मेरे मोबाइल के कैमरे पर भी भाप आ पड़ी इधर देखो। तो बस सब्जी बहुत टेस्टी बन गई है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को सचमुच में बहुत पसंद आया होगा। Thanks for watching my dear friends. आप लोगों का सपोर्ट ही है जो मैं आज मेरे मतलब 2000 सब्सक्राइबर हो गए हैं। Thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए bye and thanks once again thanks.
और बस एक बात यही कहना चाहूँगी कि बस जो भी बिगिनर्स हैं वो फटाफट ये सब्ज़ी बना सकते हैं, उनको कोई परेशानी नहीं होगी। और ख़ास करके अगर आप वर्किंग हैं तो ये एकदम मस्त है, आप इसे मतलब बहुत ही इंजॉय कर सकते हैं। और ये एकदम खाने में अगर सच बोलूँ तो चटनी जैसी भी लगती है, तो बहुत टेस्टी लगती है। और बस विंटर स्पेशल है, तो एंजॉय दिस विंटर स्पेशल सब्जी। ये देखो। <laughs> बाय बाय।